चले विद्यार्थियों, मैं आज आपके सामने हाजिर हूं टेंथ के केमिस्ट्री के क्वेश्चंस लेकर। आप जानते हैं केमिस्ट्री आप बहुत उतना मन से नहीं पढ़ पाते हैं, लेकिन ये ऑब्जेक्टिव आपके लिए काफी फायदेमंद है और जब मन लग जाएगा केमिस्ट्री में तो पढ़ने का भी मन बहुत बढ़ जाता है। केमिस्ट्री एक नीरस जैसा लगता है, लेकिन जब उसे बढ़िया से समझकर पढ़ने लगते हो तो वो आपके लिए आसान बन जाता है। आइए कुछ Objective Question के साथ मैं इसके दूसरे पार्ट के साथ हाजिर हूं और इसका पहला पार्ट जो है आपको यूट्यूब पर हमारे मिल जाएगा और दूसरा पार्ट आज केमिस्ट्री का। चलते हैं दूसरे पार्ट का पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन आपके सामने है कि निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक दुर्बल अम्ल है। बताना होगा इसमें दुर्बल अम्ल कौन है। देखिए तीन गो प्रबल अम्ल है, बाकी सब दुर्बल अम्ल है। HCl जो है यह प्रबल है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल प्रबल है, यह प्रबल है, यह भी प्रबल है। इसमें तीन जो है वह काफी प्रबल है, ये काफी प्रबल है और यह जो है वह एक दुर्बल अम्ल है। क्या है? दुर्बल अम्ल है। ये एथेनोइक एसिड है और यह एक दुर्बल है। ठीक है, तो आपको याद रखना होगा ये तीन जो है वह काफी प्रबल है। ये तीन जो दिखाई दे रहा है ये काफी प्रबल यौगिक है और बाकी दो जो है वो दुर्बल है। क्लियर है? अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न क्या है और ये बहुत ही बढ़िया आपको समझ में आने वाला है, देख लीजिएगा तो आपको याद हो जाएगा। करें सभी अम्ल जल में घुलकर क्या प्रदान करते हैं। देखिए जब बात करते हैं अम्ल में तो अम्ल में होता है हाइड्रोजन, और जब जल में घुलाइएगा तो हाइड्रोजन आयन ही मिले, मिलता है। अगर भस्म है तो उसमें हाइड्रोक्साइड आयन मिलेगा, अम्ल है तो हाइड्रोजन आयन मिलेगा, H plus ion मिलेगा। यह आपका उत्तर होगा। ठीक है, तो दो का ए नंबर उत्तर आपके लिए बहुत सही है और ये हाइड्रोजन आयन इसका बिल्कुल सही उत्तर है आपके लिए। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है आपके सामने, निम्नलिखित में से किसके द्वारा औद्योगिक क्षेत्र में अम्ल वर्षा होती है? देखिए औद्योगिक क्षेत्र जैसे मथुरा इत्यादि है, तो आप सुने होंगे मथुरा में या फिर आगरा में या बरौनी, ये सब तेल शोधक कारखाना है और ऐसे जगहों से सल्फर बहुत मात्रा में निकलता है और यही सल्फर सल्फर डाइऑक्साइड होता है, सल्फर के रूप में निकलता है। तो सल्फर डाइऑक्साइड के कारण एसिड जो रेन होता है, अम्ल वर्षा होती है, वह इसी सल्फर डाइऑक्साइड के कारण होती है। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर देखते हैं। इससे तो रक्षा होता है पराबैंगनी किरण का, तो ये नहीं होगा। कार्बन डाइऑक्साइड ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए उत्तरदायी है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन ओजोन को क्षय करता है, ये ओजोन को खराब करता है, इसी के कारण जो होता है वो अम्ल वर्षा होती है। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है?
प्रश्न नंबर चार। और आप मन में भी इसका उत्तर आप बताते रहिएगा, इससे आपको मालूम चलेगा कि आप कितने रिवीजन किए हैं, आप कितनी आपकी क्षमताएँ विकसित हुई हैं, कितना याद है, कितने प्रश्नों को जानते हैं, और यही आत्मचिंतन के द्वारा आपको विश्वास होता है कि आप कितना जान रहे हैं और कितना जानने की भी आवश्यकता है और आपका पढ़ाई किस दिशा में जा रहा है। चूना जल चूना जल का रासायनिक नाम क्या होता है? चूना जल कैल्शियम हाइड्रोक्साइड इसको कहते हैं C A O H two ये जो है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है, यह चूना जल का सूत्र ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही जवाब है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड अर्थात सी ए ओ एच टू हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि कोई विलयन लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है तो उसका संभवतः पीएच क्या होगा? लाल लिटमस पत्र को नीला कर दे तो वह क्षारीय होगा। क्या होगा? क्षारीय। लाल लिटमस को नीला कर देता है, ठीक है, और नीला को जो लाल कर दे वह अम्लीय हो जाएगा। तो फिर इसका पीएच मान क्या होगा? तो ये तो तीनों अम्ल की बात हो जाएगी। एक के गुना अपवाद है दस, सात रहेगा तो उदासीन होगा, सात से ज्यादा तो भास्मिक हो जाएगा और सात से कम तो अम्लीय हो जाएगा। इसका उत्तर हो जाएगा क्या? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न देखिए, क्वेश्चन है एसिटिक अम्ल का जो गंध होता है, एसिटिक अम्ल का तनु विलयन के बारे में आपका अवलोकन क्या सत्य होगा? तो जो एसिटिक अम्ल है ना, उसमें सिरका जैसी गंध आती है। कैसे? इसमें सिरका जैसी गंध आती है एसिटिक एसिड में। एसिटिक एसिड में सिरका जैसी गंध आएगी, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर देखते हैं। प्रश्न संख्या सात पर विचार करते हैं। क्वेश्चन आपके सामने है, अल्कोहल। अल्कोहल जो होता है वह उबली पत्ती पर आयोडीन विलयन की कुछ बूंद डालने पर पत्ती का रंग कैसा हो जाता है? स्टार्च का पता लगाने के लिए काम किया जाता है। अल्कोहल में उबली पत्ती को डाल देते हैं और उसके ऊपर जो होगा वह आयोडीन की बूंदों को गिराते हैं। जानते हो, प्रकाश संश्लेषण क्रिया में जब हमें मालूम करना होता है क्लोरोफिल के बारे में, उस समय यह प्रयोग किया जाता है स्टार्च का पता लगाने के लिए। स्टार्च या मंड का पता लगाने के लिए यह काम किया जाता है और तब पत्ती का रंग हो जाता है नीला। कैसा हो जाएगा? नीला। अल्कोहल में पत्ती को डालने के बाद उस पर आयोडीन की बूंद डालेंगे तो उसका रंग हो जाएगा नीला। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अपच। अपच का मतलब आप खाना खाए हैं लेकिन पचा नहीं है, तो पचा नहीं है तो गैस बनाएगा, तो जब गैस बनाएगा तो उसको आपके पेट में दर्द होगा।
तो जब गैस बनाएगा तो पेट में दर्द होगा। तो अपच का उपचार कर, उपचार करने के लिए, माने गैस का उपचार करने के लिए क्या करते हैं? एंटासिड। एंटासिड के रूप में हम दवाइयों का इस्तेमाल करते हैं। एंटासिड जो एसिड की मात्रा को उदासीन कर देता है, मतलब पेट में अपच जो होता है ना, वह एसिड के कारण से होता है, दर्द होगा, जलन होगा, तो उसको एंटासिड जो होता है, एंटा एसिड माने एंटी एसिड, एसिड के विपरीत काम करेगा, मतलब वो क्षारीय प्रवृत्ति का होता है और इसके कारण जो होता है वो पेट में गैस की मात्रा को उदासीन कर देता है और तब पेट दर्द ठीक हो जाता है। तो अपच में हम उपयोग करते हैं किसका? तो एंटासिड का। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न समझते हैं क्या है। ये बिल्कुल आसान प्रश्न है और बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है जो पिछले वर्षों में, कई वर्षों में पूछा जाता है। आसान देखने में है, बिल्कुल आसान है, दिमाग पर रहना चाहिए, याद है तो आपके लिए आसान है, नहीं तो आपके लिए भारी हो सकता है। किसी भी उदासीन विलयन का पीएच मान कितना होता है? किसी भी उदासीन विलयन का पीएच मान होता है सात। कितना होता है? पीएच मान होता है सात। ऑप्शन नंबर जो बी है वह बिल्कुल सही जवाब है। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से कौन लवण है? लवण का उदाहरण कौन है? देखिए एच लगा है ना तो यह अम्ल हो जाएगा, OH लगा है ना तो क्षार हो जाएगा या भस्म हो जाएगा। OH लगा है क्या हो जाएगा? क्षार हो जाएगा। आज इसमें ना H लगा है ना OH लगा है तो उसका फिक्र मत कीजिए, वह लवण ही होगा। ऑप्शन नंबर सी ही इसका सही जवाब होगा। क्लियर है भाई? H लगा होगा तो अम्ल होगा प्यारे बच्चों, OH लगा होगा तो क्षार होगा, और ना H लगा है ना OH लगा है तो वह होगा लवण। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न आपके सामने है, किसी लाल तप्त आयरन पर जलवाष्प प्रवाहित किया जाता है तो कौन सा यौगिक बनता है? मतलब कोई यौगिक है, जैसे कोई आ, लोहा है और लाल तप्त लोहा है, उसके ऊपर अगर जलवाष्प को प्रवाहित करते हैं तो जलवाष्प को जो प्रवाहित कीजिएगा ना तो बनेगा Fe3O4। ठीक है, Fe3O4 का इस यहाँ पे निर्माण हो जाएगा। तो आयरन पर जलवाष्प को प्रवाहित करने पर यह बन जाता है। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न, इसमें जो है हमारे शरीर में पीएच का परास कितना होता है? हमारे शरीर में पीएच का जो परास होता है, शरीर में पीएच कहाँ से कहाँ तक होता है, शरीर की बात कर रहे हैं तो इसमें पीएच का मान कितना होता है? 7.0 से 7.8 होता है। हमारे पेट का नहीं कर रहे, शरीर का, शरीर का पीएच 7 से लेकर 7.8 तक होता है। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर। बेकिंग पाउडर, बेकिंग पाउडर का अणुसूत्र क्या होता है? बेकिंग पाउडर जो होता है, बेकिंग पाउडर का सूत्र हो जाता है NaHCO3, यह ठीक है, NaHCO3 सोडियम बाइकार्बोनेट। क्या हो जाता है? बेकिंग पाउडर का सूत्र हो जाएगा सोडियम बाइकार्बोनेट। आगे बढ़ते हैं और प्रश्न संख्या चौदह की ओर चलते हैं कि प्रश्न संख्या चौदह क्या है। कह रहे कौन सा विजातीय यौगिक है? विजातीय मतलब जो सबसे अलग हो जाए, सबसे अलग है। देखो प्लास्टर ऑफ पेरिस सबसे अलग है। कौन? प्लास्टर ऑफ पेरिस जो होता है वह तीनों में से, तीनों के गुण से बिल्कुल क्या है, अलग है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। बताना होगा कि इसमें से क्षारीय विलयन का पीएच मान कितना होगा। प्रश्न संख्या पंद्रह की ओर चलते हैं। प्रश्न संख्या पंद्रह में है कि पीएच का मान बताना है। बताना यह है कि क्षारक विलयन का मान कितना होता है। तो क्षारक विलयन का मान जो होता है, क्षारक विलयन का मान होता है कितना, तो क्षारीय जो होगा ना, देखो यह उदासीन होगा, अम्लीय अम्लीय, यही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तो यह उत्तर बिल्कुल सही जवाब है। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है? क्वेश्चन नंबर सोलह। क्वेश्चन नंबर सोलह है, सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन से विद्युत धारा प्रवाहित करने पर यह वियोजित होकर सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाता है। इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? देखिए, सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन से विद्युत धारा प्रवाहित करके वियोजित करके सोडियम हाइड्रोक्साइड बनता है। सोडियम हाइड्रोक्साइड बनता है। यह क्रिया क्लोर एल्कली विधि, क्लोर एल्कली अभिक्रिया, क्लोर क्षार अभिक्रिया इसको आप कह सकते हैं। इसमें क्लोरीन भी बनता है और क्षार भी बन रहा है। जो NaOH कह रहा है ना, वह क्षार है और क्लोरीन गैस मुक्त होता है, इसलिए इसका नाम हो जाता है क्लोर एल्कली विधि, इसको भी कहते हैं, या क्लोर एल्कली अभिक्रिया कह, कह सकते हैं। एल्कली मतलब क्षारीय होता है, तो क्लोर क्षार अभिक्रिया कहा जाएगा। प्रश्न संख्या सत्रह देखते हैं, और सत्रह आपके सामने यह क्वेश्चन, कौन सा प्रबल अम्ल है? देखिए प्रबल अम्ल कौन सा है? देखो लैक्टिक अम्ल प्रबल नहीं है, एस्कॉर्बिक नहीं है, फार्मिक नहीं है, सल्फ्यूरिक अम्ल जो होता है H two S O four जो होता है वह एक प्रबल अम्ल की श्रेणी में आता है। मैंने आपको बताया कि तीन प्रबल अम्ल है, H two S O four, H C L और एच एन ओ थ्री। तीन प्रबल अम्ल कौन कौन है? H two S O four, H N O three और एच सी एल जो होता है वो प्रबल अम्ल है, और बाकी जो भी है वो सब दुर्बल अम्ल है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सल्फ्यूरिक अम्ल, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगले प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या 18 की ओर चलते हैं। 18 नंबर प्रश्न क्या है? क्वेश्चन कर रहे हैं कि अम्लीय ऑक्साइड के विलयन का पीएच मान, अम्लीय ऑक्साइड के विलयन का पीएच मान क्या होगा? ये देख लीजिए, अम्लीय ऑक्साइड है, अम्लीय ऑक्साइड होगा तो सात से कम होना चाहिए, अगर अम्ल है तो सात से कम एक एक ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। मतलब अम्लीय ऑक्साइड का अगर हम पीएच मान की बात करते हैं तो हो जाएगा वह चार, जो भी सात से कम होगा वही आपका उत्तर हो गया हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जवाब है। अगले प्रश्न की देख की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? देखिए प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा संक्षारक अम्ल है? संक्षारक, और इसका बैटरी में भी उपयोग किया जाता है संक्षारक अम्ल का, और यह है सल्फ्यूरिक अम्ल, H two S O four, इसको बोला जाता है संक्षारक अम्ल। क्या कहेंगे इसको? यह संक्षारक अम्ल की श्रेणी में आता है, तो यह H two S O four है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, बीस नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन आपका है कि लिटमस विलयन, लिटमस विलयन जो बैगनी रंग का रंजक होता है, यह किस पदार्थ का बनता है? यह बनता है लीचेन का। किसका बना होता है? याद रखिएगा, ये थोड़ा सा आपको लगेगा अटपटा क्वेश्चन, लेकिन जरूरी है। लिटमस विलयन जो बैगनी रंग का रंजक होता है, यह किस पदार्थ का बना होता है? यह लीचेन का बना होता है। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, प्रश्न संख्या 21 की ओर। प्रश्न संख्या 21 है, जल में घुलनशील भस्म क्या कहलाता है? जब भस्म को जल में घुला दीजिएगा तो इसका नाम हो जाता है क्षार। क्या नाम हो जाता है? क्षार हो जाता है। मतलब कोई भस्म को अगर आप जल में घुलाते हैं तो उसका नाम हो जाता है क्षार। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, 22 नंबर।
बाईस नंबर प्रश्न की ओर कि मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का पीएच मान कितना होता है? मिल्क ऑफ मैग्नीशिया क्षारीय होता है। कैसा होता है? मिल्क ऑफ मैग्नीशिया जो होता है वह क्षारीय होता है, और जब क्षारीय होगा तो इसका पीएच मान कुछ देख सकते हैं आप, जैसे क्षारीय होगा ना तो ये तीन सात सब तो होगा नहीं, साढ़े दस हो जाएगा। कितना होगा? तो साढ़े दस होगा, इसका पीएच मान हो जाएगा साढ़े दस, दस दशमलव पांच हो जाएगा। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है तेईस नंबर प्रश्न। आप जानते हैं एक वीडियो में लगभग तीस प्रश्नों को शामिल किया जाता है और आज भी तीस प्रश्न को ही शामिल किया जाएगा। और यह जो है निम्नलिखित में से कौन सा द्विक्षारीय अम्ल होता है? तो द्विक्षारीय अम्ल होता है H two S O four. कौन होता है? H two S O four होता है। द्विक्षारीय अम्ल कौन है इसमें? H two S O four होता है। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है? बैटरी का अम्ल कौन है? बैटरी में कौन सा अम्ल डाला जाता है? अभी मैंने आपको कहा कि बैटरी में सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल का उपयोग होता है, H two S O four, जिसे संक्षारक अम्ल के नाम से भी जाना जाता है। अगले प्रश्न, चले ये इसको याद रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। बैटरी का अम्ल होता है सांद्र H two S O four होता है। अगले प्रश्न की ओर चले तो अगला प्रश्न देखिए क्या है। अगला प्रश्न है एसिटिक अम्ल एक दुर्बल अम्ल है, क्यों? तो एसिटिक अम्ल दुर्बल अम्ल होने का कारण है कि ये कम आयनित होते हैं, जो जल में कम आयनित होकर हाइड्रोजन आयन देते हैं, जो बहुत कम मात्रा में हाइड्रोजन आयन देते हैं वही दुर्बल अम्ल है, और जो ज्यादा मात्रा में देते हैं हाइड्रोजन आयन वो प्रबल अम्ल है। तो प्रबल अम्ल सिर्फ तीन है, H C L, H N O three और H two S O four होता है। ठीक है, यही आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है? प्रश्न संख्या 26 की ओर। निम्नलिखित में से सबसे प्रबल लवण कौन सा है? प्रबल लवण NaCl, sodium chloride. Sodium chloride जिसका उपयोग हम लोग खाने के लिए करते हैं, खाने वाला नमक है, साधारण नमक है, और यह प्रबल है। प्रबल इसलिए है कि देख लो यह HCl और NaOH से बनता है, इससे बनता है। तो यह जो है जब रिएक्ट करेगा तो ये भी प्रबल क्षार है और ये भी प्रबल अम्ल है, तो बनाएगा तो प्रबल भस्म, प्रबल लवण हो जाएगा। तो NaCl इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है 27 नंबर।
ए, बढ़िया क्वेश्चन। टूथपेस्ट, दांतों को साफ करने के लिए दंत मंजन अर्थात टूथपेस्ट में प्राय क्या डाला जाता है? तो आप जानते हैं जब हम खाना खाते हैं, शर्करा युक्त भोजन करते हैं, तो हमारे जो दांत है उसमें ये बैठ जाते हैं और बैठने के बाद उसमें जो बैक्टीरिया होती है, जो सूक्ष्म जीव है हमारे शरीर के भीतर, वो उस पर क्रिया करके उसको एसिड में बदल देते हैं और वह एसिड हमारे दंत वल को क्षतिग्रस्त करने लगते हैं। उस अम्ल की मात्रा को समाप्त करने के लिए ऑलरेडी हमारे मुख में जो लार है उसके कुछ मात्रा को तो समाप्त कर देता है, लेकिन संपूर्ण मात्रा को अगर समाप्त करना होता है तो संपूर्ण मात्रा को समाप्त करने के लिए टूथपेस्ट का उपयोग होता है और उस टूथपेस्ट में डाला जाता है क्षारीय, क्षार डाला जाता है, मतलब टूथपेस्ट होता है क्षारीय प्रवृत्ति का। ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा ए। क्लियर है? अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, प्रश्न संख्या 28 की ओर। शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है? शुद्ध जल उदासीन होता है, और आप थोड़ा मुझे बताइए कि जब शुद्ध जल उदासीन होता है, शुद्ध जल जब उदासीन होता है तो जब उदासीन होगा, जब उदासीन होगा तो इसका पीएच मान कितना होगा? उदासीन होगा तो पीएच मान हो जाएगा सात। क्लियर है? तो ये भी क्लियर हो गया। सवाल नंबर उनतीस और उसके बाद तीस नंबर आखिरी सवाल, CO2 गैस को पानी में घोला जाता है तो इसमें से क्या होता है? अगर CO2 गैस को पानी में घोला जाता है तो विलयन का पीएच मान क्या होता है? उस विलयन का पीएच मान सात से कम हो जाता है। जब CO2 को, जब CO2 गैस को पानी में अगर आप घोल देते हैं तो उसका पीएच मान जो होता है वह सात से कम हो जाता है, मतलब वो अम्लीय हो जाता है। ठीक है, अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है? और ये अगला प्रश्न है कली चूना। कली चूना का, कली चूना का सूत्र क्या होता है? कली चूना का सूत्र होता है कैल्शियम ऑक्साइड। क्या होता है? कली चूना जो होता है वह होता है क्या? वो जो कली चूना है उसका सूत्र होता है कैल्शियम ऑक्साइड होता है। क्लियर है? बाकी आप सभी को कैसा लगा यह वीडियो? ये एक वीडियो में हम लोग तीस प्रश्नों को ही करते हैं, तो आपको एक कैसा लगा वीडियो जरूर कमेंट करके बताइएगा। और प्रत्येक दिन हमारे इस वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों में शेयर करें और बताएं कि आपके लिए कितना महत्वपूर्ण हो रहा है। ठीक है, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। दीजिए इजाजत, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।